Hello students, this is SR, welcome to my YouTube channel. I hope you all will be fine and healthy. और आपकी स्टडी भी बहुत अच्छे से चल रही होगी और समय को देखते हुए उसकी स्पीड भी बढ़ गई होगी, समय भी आप ज़्यादा ही दे रहे होंगे, हम ऐसी उम्मीद करते हैं क्योंकि ज़रूरत है उस चीज़ की। ठीक है, आपको अगर अपने एग्जाम में एक अच्छा स्कोर करना है, एक ऐसा स्कोर जो आपको सिक्योर प्लेस पे ले जाए, तो आपको प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी और जो भी आपने अभी तक कॉन्सेप्ट पढ़े हैं उनको मजबूत तो करना ही पड़ेगा। हमने एक बात देखी है कि जो भी पोर्शन हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं उसमें English को बहुत ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। हमें लगता है उसके पीछे एक दो कारण ये हो सकते हैं कि या तो English का प्रॉपर मटेरियल आपको मिल नहीं पा रहा है और दूसरा कारण ये हो सकता है कि हो सकता है आपने अभी तक English पे कम ध्यान दिया हो। तो इसीलिए जो भी वीडियोस हमने आपको दिए हैं, चाहे वो पैसेज के हों चाहे वो, अ, VOCABS के हों, उसको बहुत ज़्यादा पसंद किया गया है। उसी सीरीज में हम ये एक, अ, पैसेज लेकर आए हैं जो कि अच्छा पैसेज है, आपके एग्जाम के लेवल का ही पैसेज है। आप इसको देखिए, आपको इसमें ढेर सारे सिनोनिम्स भी हम बताएंगे और कुछ antonyms के साथ साथ वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी बताएंगे। ठीक है, और पैसेज को तो पूरा अच्छे से समझाएंगे ही कि किस तरह से हम आंसर आराम से निकाल सकते हैं। ठीक है, तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, पैसेज को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं इसके मीनिंग को, अंडरस्टैंड करते हैं क्या उसमें कहना चाह रहा है वो। थोड़ा सा ब्लर होगा लेकिन आपको समझ आएगा, आई होप। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। Read the passage carefully and answer the corresponding questions. As usual हमें पैसेज को पढ़ना है, उससे संबद्ध जो भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उनका हमें आंसर करना है। ठीक है, क्या है? Some languages are used by a few people. कुछ भाषाएं जो होती हैं वो कुछ लोगों, अ फ्यू पीपल का मतलब होता है गिने चुने कम लोगों द्वारा यूज की जाती है। देखिए फ्यू के बारे में हम आपको दो तीन चीजें बता दें। एक होता है अ फ्यू, एक होता है द फ्यू और एक होता है फ्यू। इन तीनों में थोड़ा थोड़ा अंतर होता है और कैसे होता है देखिए, अ फ्यू का मतलब होता है कुछ लोग, मतलब बिल्कुल कम लोग, a few people were there, कुछ लोग वहां थे, गिने चुने थे, एकाध थे, मतलब ना के बराबर थे। द फ्यू का मतलब होता है जितने लोग थे, मतलब हम ये कहें कि, अ, एक जगह पर जितने भी लोग थे वो सब पलायन कर गए, तो उन लोगों के लिए जितने की भी कंडीशन, जितने भी लोग हैं उनके लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, the few people. The few people were there went away, ठीक है, चले गए। अगला आता है फ्यू। फ्यू का मतलब होता है कुछ, ठीक ठाक मात्रा, कुछ के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, फ्यू का। तो आपको बहुत थोड़ा डिफरेंट है। आ फ्यू मतलब होता है ना के बराबर और द फ्यू का मतलब है जितने हैं उतने, बाकी फ्यू का मतलब होता है कुछ। ठीक है, तो ये कैसा होता है, संख्यावाचक होता है। और दूसरा इसी सेंस में लिटिल का भी प्रयोग किया जाता है, अ लिटिल, द लिटिल और लिटिल, उसका भी अर्थ मात्रा की दृष्टि में इसी तरह से यूज करते हैं। बाकी वो ग्रामर का पोर्शन है, यहां पर हमें उसकी जरूरत नहीं है। देखते हैं आगे। Some language are used by a few people, तो आप समझ गए होंगे कुछ भाषाएं बहुत ही कम लोगों द्वारा या ना के बराबर लोगों द्वारा प्रयोग की जाती हैं। अदर्स जबकि दूसरी सच एज मैंडारिन, जैसे कि मैंडारिन जो कि कहाँ की है, चाइना की है, एंड English और अंग्रेजी आर स्पोकन बाय मिलियंस, जिसको लाखों द्वारा करोड़ों लोगों द्वारा बोला जाता है, वो कुछ ऐसी भाषाएं भी होती हैं।
कुछ, कुछ लोगों द्वारा बोली जाती है, ना के बराबर लोगों द्वारा, कुछ बहुत लोगों द्वारा बोली जाती है। Many people speak two और मोर लैंग्वेजेस, बहुत से लोग ऐसे भी इस दुनिया में हैं जो दो या दो से अधिक भाषाओं का प्रयोग करते हैं। क्या करते हैं वो लोग? They may use one language, वो एक भाषा को यूज कर सकते हैं, कहां पर? At home, at home with family, अपने घर पर अपने परिवारजन के साथ में, एंड फ्रेंड्स और दोस्तों के साथ। मतलब जो दो या दो से अधिक भाषाएं जानते हैं उसमें से ज्यादातर लोग क्या करते हैं, अपने घर की लैंग्वेज को अलग रखते हैं, एंड अनदर एट वर्क और स्कूल, और जो दूसरी लैंग्वेज उन्होंने मानक भाषा सीख रखी होती है या कोई भी फॉरेन लैंग्वेज या किसी भी तरह की भाषा सीख रखी होती है, उसको वो कहां पर यूज करते हैं, अपने वर्क प्लेस पे यूज करते हैं या अपने स्कूल कॉलेजेस में यूज करते हैं। आगे देखिए, regional variation of, regional variation जो कि क्षेत्र के हिसाब से भाषा में उतार चढ़ाव आता है, वेरिएशन ऑफ लैंग्वेज, भाषा में जो उतार चढ़ाव आता है, आर नोन एज डायलेक्ट, उसको हम किस नाम से जानते हैं, डायलेक्ट्स के नाम से जानते हैं। मतलब आप समझते होंगे कि अगर हिंदी को एक जगह पे बोला जाए तो उसके बोलने का तरीका अलग होता है, और अगर उसी को अब सब, सपोज करो आप कानपुर की हिंदी अलग तरह की है, मथुरा की अलग तरह की है और प्रयागराज की अलग तरह की है, तो उसमें जो डिफ-, अ, एक वेरिएशन आता है, उतार चढ़ाव आता है, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं नोन एज डायलेक्ट। डायलेक्ट का मतलब वैसे तो उपभाषा होता है, क्या होता है, उपभाषा होता है, जिसको आप English में वर्नाकुलर भी बोल सकते हैं। क्या बोलते हैं, वर्नाकुलर, वर्नाकुलर या डायलेक्ट बोलते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। द एंग्लो सैक्सन, अब यहां पर थोड़ी हिस्ट्री की बात हो रही है और वो भी अपने हिस्ट्री की नहीं हो रही है, ये ब्रिटिश यानी इंग्लैंड की हिस्ट्री की बात हो रही है। Anglo Saxons who conquered Britain at the end of the Roman Empire. Roman Empire का जब अंत हुआ था तो ब्रिटेन को किसने जीता था? एंग्लो सैक्सन लोगों ने जीता था। एक्चुअली तीन प्रजातियां आई थी जर्मनी से, एंग्लो सैक्सन और ज्यूट। इन तीनों ने आक्रमण किया था और ब्रिटेन पर अपना अधिकार कर लिया था। तब ये जो भाषाएं जानते थे उन्हीं भाषाओं का धीरे धीरे विकास English के रूप में हुआ। ये खैर एक हिस्ट्री का विषय है, हमें उससे लेना देना नहीं है। फिलहाल आपको एंग्लो सैक्सन पीरियड अगर कोई लिटरेचर का होगा तो उसको पता होगा, एंग्लो सैक्सन पीरियड बोला जाता है। चलिए आगे देखते हैं। एंग्लो सैक्सन हु कंक्वर्ड, जिन्होंने जीता, कंक्वर्ड माने क्या होता है, जीतना। ब्रिटेन, ब्रिटेन को at the end of the Roman Empire, ठीक है। स्पोक अ जर्मेनिक लैंग्वेज, ये लोग क्या बोलते थे एंग्लो सैक्सन के लोग, जर्मेनिक लैंग्वेज, क्योंकि जर्मनी से ही आए थे, जर्मेनिक लैंग्वेज बोलते थे। विच लेटर बिकेम, जो बाद में बन गई, यही जर्मेनिक लैंग्वेज जो वो लोग बोला करते थे बाद में बन गई English. क्या बन गई, अंग्रेजी बन गई। अब आप समझिए हमारी हिंदी और संस्कृत कितनी प्राचीन भाषाएं हैं और अंग्रेजी की उत्पत्ति आप देखोगे तो बहुत ही अभी हुई है। मतलब आप कहोगे तो ये सब घटना कितने की है, दस सौ की है। अभी आ, आपको आगे बताते हैं English अदर जर्मेनिक लैंग्वेजेस, ये तो चलो English में कन्वर्ट हो गई, जो अदर जर्मेनिक लैंग्वेजेस थी इंक्लूड्स, उसमें क्या क्या था, Danish, Dutch, German and Swedish. तो इनका क्या हुआ, ये और थी, मतलब उनकी बात छोड़ दीजिए। English also contains French derived words, अंग्रेजी में कुछ ऐसे शब्द भी हैं जो कहां से लिए गए हैं, फ्रेंच डिराइव्ड, डिराइव्ड मतलब लिए गए हैं कहां से, फ्रेंच लैंग्वेज से। क्यों ऐसे शब्द अंग्रेजी में हैं जो फ्रेंच से लिए गए? हम लोग भी जानते हैं, हमारी हिंदी में भी ऐसे बहुत से व-, अ, वर्ड्स हैं जो बहुत सारी फ्रेंच लैंग्वेज से लिए गए। ठीक है, ऐसा कब होता है, जब कोई हमारे यहाँ शासन करने आता है, हमारे यहाँ उपनिवेशवाद अपना बढ़ाता है या कोई स्कॉलर आता है, तो उसकी भाषा के बहुत से अंश हमारी जो क्षेत्रीय भाषा होती है, जो रीजनल लैंग्वेज होती है, जो मदर टंग होती है, उसमें वो मिल जाते हैं, तो उनका डेली में प्रचलन बढ़ जाता है, जैसे कि हमारे इतिहास में हुआ। Derived words after it was ruled by, ruled by French speaking kings. देखिए वो ये कहना चाह रहा है कि English में बहुत से कहां से वर्ड आ गए, फ्रेंच से आ गए हैं। क्यों आ गए हैं? क्योंकि इसको रूल किया गया था after it was ruled by some French speaking kings, क्योंकि कुछ फ्रेंच बोलने वाले राजाओं ने जब ब्रिटेन पे शासन किया तो जाहिर सी बात है वो फ्रेंच बोलते थे और फ्रेंच बोलने की वजह से वही वर्ड्स किसमें आ गए, English में आ गए। भाई शासन करेगा तो उसके वर्ड्स ऑब्वियसली आ जाएंगे। फॉलोइंग द नॉर्मन कंक्वेस्ट, किसके बाद में, नॉर्मन कंक्वेस्ट के बाद में। समझिए नॉर्मन कंक्वेस्ट हुआ था 1066 में हुआ था, जिसमें एक नॉर्मंडी, अ, का राजा था, तो उसने, अ, हरा दिया था किसको, एंग्लो सैक्सन को हरा दिया था, और यहाँ पर उसका शासन चलने लगा था 1066 से। ठीक है, तो चलिए ये खैर कुछ हिस्ट्री की बात थी, लेकिन पैसेज आपको समझ में आ गया होगा। हम लोग चलते हैं क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन हमारा है Mandarin Chinese is speak, spoken by, जो मैंडारिन चाइनीज है बोली जाती है। अभी हमने आपको बताया है कुछ भाषाएं कुछ लोगों द्वारा बोली जाती हैं, लेकिन मैंडारिन की बात करें और English की बात करें तो बहुत सारे मिलियंस ऑफ पीपल द्वारा बोली जाती है। तो यहाँ पर ऑप्शन तो नहीं आ रहा है, लेकिन मेनी आ जाएगा। ठीक है, मेनी आ जाएगा। अगला चलते हैं, क्या कह रहा है वो, कह रहा है a person who is good for foreign, uh, sorry, a person who is good at foreign languages, good at something बोला जाता है ना, प्रीपोजिशन याद रखना। A person who is good at foreign languages is known, one word substitution है ये। एक ऐसा व्यक्ति जो विदेशी भाषाओं में निपुण होता है उसको क्या कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, कई सारे एग्जाम में इसको पूछा गया है और आप अच्छी तरह से जानते हैं, उसको क्या कहते हैं, लिंग्विस्ट कहते हैं, भाषावादी कहते हैं। क्या कहते हैं, भाषावादी कहते हैं। ठीक है, अच्छा इसी के बाद एक और वर्ड निकलता है पॉलीग्लॉट। पॉलीग्लॉट माने होता है बहुभाषी। पॉलीग्लॉट कौन होता है, बहुभाषी, जो बहुत सी भाषाएं लिखना पढ़ना जानता है उसको पॉलीग्लॉट बोलते हैं। ये भी शब्द पूछा जाता है, a person knows many languages to write और स्पीक is called polyglot. ठीक है, पॉलीग्लॉट बोलते हैं। आगे देखिए एक वर्ड दिया है यहाँ पर वर्चुसो। वर्चुसो का मतलब होता है मैस्ट्रो। मैस्ट्रो मीन्स जो अपने क्षेत्र में अपने क्षेत्र में लीजेंड है, जो अपने क्षेत्र में बहुत गुणी है, उसको वर्चुसो कहते हैं, मैस्ट्रो कहते हैं। आप लीजेंड वर्ड भी यूज कर सकते हैं, आप जीनियस वर्ड भी यूज कर सकते हैं। और इन सभी वर्ड्स को यूज करने से पहले आप सचिन का नाम याद कर लेना, कोहली का नाम याद कर लेना, या अमिताभ बच्चन का नाम याद कर लेना। जो भी अपने फील्ड के महारथी हैं उनको वर्चुसो, मैस्ट्रो, लीजेंड, जीनियस, इस तरह के शब्दों द्वारा आप क्या कह सकते हैं, बता सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ इसके सिनोनिम्स हो गए। आगे देखते हैं बेंट्री, ये देखिए वेंट्रिलोक्विस्ट, ये वर्ड जो आया है इसका मतलब क्या होगा? आपने देखा होगा कि कुछ लोग जो कॉमेडीज वगैरह करते हैं या स्टेज प्रोग्राम करते हैं, वो अपने हाथ में एक पपेट सिया लिए रहते हैं और वो बोलते पता नहीं कहाँ से हैं, समझ में नहीं आता है, और वो उसका मुंह ऐसे ऐसे चलाते रहते हैं। हम लोगों को देखने वालों को लगता है कि वो पपेट बोल रहा है और अपनी तरफ भी कर लेते हैं, उससे बात भी वो लोग करते हैं। एक्चुअल में वो खुद बोल रहे होते हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि आवाज मुझसे निकल रही है। तो इस तरह के बोलने को क्या बोलते हैं, ऐसी जो भाषा बोलता है पपेट द्वारा, मतलब दूसरे के द्वारा बुलवाता है और हमें समझ नहीं आता कौन बोल रहा है, तो उसे क्या बोलते हैं, वेंट्रिलोक्विस्ट बोलते हैं। ठीक है, वेंट्रिलोक्विस्ट बोलते हैं। सोमनिम्लोकिस्ट क्या होता है? सोमनिम्लोकिस्ट हमने आपको बताया था जो नींद में बात करता है, सोमनिम्लोकिस्ट बोलते हैं। ठीक है, और सोमनैम्बुलिस्ट होता है जो नींद में चलता है। आगे देखिए, स्कॉलर होता है बुद्धिमान, स्कॉलर अपने क्षेत्र का स्कॉलर बोलते हैं, जिसको आप कह सकते हैं लर्न्ड, मतलब पढ़े लिखे व्यक्ति को क्या बोलते हैं, स्कॉलर बोलते हैं, लर्न्ड बोलते हैं। और आप कह सकते हैं कि एकेडमिक भी कह सकते हैं उसको, क्या बोलेंगे, एकेडमिक बोलेंगे। तो ऐसा पर्सन जो पढ़ा लिखा है, विद्वान है, होशियार है, उसको क्या बोलेंगे, लर्न्ड या स्कॉलर या एकेडमिक बोलेंगे। ठीक है, यहां तक कुछ वर्ड्स जो हमने आपको बताया सिनोनिम्स में, वो आई थिंक क्लियर हो गए होंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है give synonyms for the word loyalty. आपको लॉयल्टी वर्ड के सिनोनिम्स बताने हैं। लॉयल्टी माने क्या होता है, वफादारी होता है। लॉयल्टी है ना, हम किसी के प्रति लॉयल हैं, तो लॉयल के लिए और क्या वर्ड यूज होता है, फिडिलिटी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, फिडिलिटी, लॉयल्टी, फिडिलिटी, फेथ, ये तो दिया ही है, फेथफुलनेस, फेथफुलनेस, और क्या हो जाएगा, लॉयल्टी, फिडिलिटी और डिवोशन हो जाएगा, डिवोशन। ठीक है, लॉयल्टी, फिडिलिटी, फेथफुलनेस, डिवोशन। तो इस तरह के इसके कुछ सिनोनिम्स हो जाएंगे, जो कि इनका मतलब क्या निकलता है कि आ, कोई व्यक्ति कैसा है, वफादार है। एक वर्ड्स और एक वर्ड और आता है इसके लिए, उसको भी करंट में काफी यूज किया जाता है, एलिजियंस। इसका भी मतलब यही होता है, वफादारी से मतलब। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। प्लेजर माने क्या होता है? प्लेजर माने आनंद होता है, आप भी जानते होंगे। इसको क्या लिखे, वफादारी, आपको पता होगा ना, वफादारी।
ठीक है, प्लेजर मीन्स क्या होता है? आनंद होता है। इसके और सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे? इसका एक तो हो जाएगा रैप्चर, क्या हो जाएगा? रैप्चर हो जाएगा, मतलब R A P T U R A, rapture हो जाएगा। दूसरा ग्ली हो जाएगा, तीसरा डिलाइट हो जाएगा, क्या हो जाएगा? डिलाइट हो जाएगा। और अगला इसका हो जाएगा ग्लैडनेस हो जाएगा, ग्लैडनेस हो जाएगा। और ऑब्वियसली हैप्पीनेस तो हो ही जाएगा। ये कुछ सिनोनिम्स थे किसके? प्लेजर के। प्लेजर माने होता है प्रसन्नता, rapture, glee, delight, gladness, happiness, ये सभी इसके क्या हो जाएंगे? ये सभी इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। ठीक है, आगे देखिए, हेटर्ड माने क्या होता है? हेटर्ड माने होता है घृणा करना, है ना। तो इसका दूसरा मीनिंग हो जाएगा लोथ माने घृणा करना, लोथ, डिसलाइक तो आपको ये दिया ही है एक्चुअल, डिसलाइक, लोथ हो जाएगा, एवोरेंस हो जाएगा, एवो, एवोरेंस हो जाएगा, लोथ, एवोरेंस, डिसलाइक, हेटर्ड तो लिखा ही है। ये कुछ वर्ड्स इसके हो जाएंगे जो डिटेस्ट माने और होता है घृणा करना, क्या होता है? डिटेस्ट। एक डिस्टेट भी होता है, डिस्टेट माने घृणा करना। तो ये कुछ वर्ड्स हैं जिनका मतलब होता है घृणा करना। हेटर्ड, लोथ, एवोरेंस, डिटेस्ट, डिस्टेट या डिसलाइक माने क्या होता है? नापसंद करना, घृणा करना। तो ये कुछ यहाँ पर सिनोनिम्स आपको मिल गए हैं। आगे देखिए, अगला है choose the correct antonyms of clash. आपको क्लैश का प्रॉपर एंटोनिम बताना है। क्लैश आप जानते होंगे, लड़ना झगड़ना, है ना। तो इस तरह की सिचुएशन को क्या कहते हैं? क्लैश कर गया है। क्लैश के लिए क्या हो जाएगा? बैटल माने युद्ध होता है, वॉर माने युद्ध होता है, डुएल माने दो लोगों की हाथापाई होती है, स्किर्मिश माने झड़प होती है, स्किर्मिश माने झड़प होती है, एनकाउंटर माने आमने सामने की लड़ाई होती है, और क्या हो जाएगा? आ, duel, skirmish, war, encounter, battle, ठीक है, कुछ इस तरह की। और फाइट भी आजकल देखने को मिलती है एक दूसरे के आमने सामने। ठीक है, फिर से देख लीजिए जरा इनको। बैटल और वॉर, वॉर जो लंबे समय तक चलते थे उनको क्या बोलते थे? वॉर। और पुराने समय में बैटल वर्ड, वर्ड यूज किया जाता था। डुअल माने होता है दो लोगों में जब झगड़ा होता है तो उसे क्या कहते हैं? डुअल कहते हैं। स्कफल और होता है, स्कफल, स्कफल माने होता है हाथापाई। क्या होता है? हाथापाई। स्किर्मिश माने होता है झड़प। क्या होता है स्किर्मिश माने? झड़प होता है। जब दो गुटों में झड़प हो जाती है तो उसे क्या कहते हैं? स्किर्मिश कहते हैं। हाथापाई आपको पता होगा, दो लोगों की हाथापाई डुअल, और स्कफल होता है कई लोगों। एनकाउंटर पुलिस करती रहती है, आपको पता ही होगा। फाइट होती रहती है आप लोगों की, आपको पता ही होगा। ठीक है, आर्ग्यूमेंट, स्पेलिंग गड़बड़, आर्ग्यूमेंट आपको पता है, बहस करना है, डिबेट करना है किसी के साथ में किसी मुद्दे पर, उसे आर्ग्यूमेंट बोलते हैं। ब्रश, ब्रश करना पता ही है। हार्मोनी माने होता है सामंजस्य बिठाना। क्या बिठाना? कंकॉर्ड, इसका और एक मीनिंग होता है कंकॉर्ड, तालमेल बिठाना, हार्मोनाइज करना, तो उसे हार्मोनी बोलते हैं। और यही इसका क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा कंकॉर्ड क्लैश का, ठीक है। तो क्लैश के लगभग ये क्या थे, बैटल वगैरह इसके क्या थे, सिनोनिम्स थे एक तरह से। देखिए सिनोनिम्स में कभी ये ना सोचिए कि बिल्कुल एज it is अगर किसी का आपको सिनोनिम बता दिया गया तो बिल्कुल वैसे ही आएगा। वो सिचुएशन के अकॉर्डिंग जैसा ऑप्शन में दिया होता है, लगभग मिलता जुलता अगर वर्ड भी है तो भी उसका सिनोनिम्स या antonyms हो जाते हैं, ठीक है। तो ये कभी एक चीज रट्टा मार के ना रहना कि हमने तो चार रटे थे और वो चार नहीं आए तो फिर सिनोनिम कहाँ से हम पता करें। आपको एक्चुअल में उसकी मीनिंग को अंडरस्टैंड करना होता है जब भी आप इन चीजों का आंसर कर रहे होते हैं, ठीक है। बाकी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन काफी हद तक सेम रहता है। आगे बढ़ते हैं और हमारा ये लास्ट क्वेश्चन है, give one word substitution for, आपको देना है something which can not be understood, ऐसी चीज जिसे समझा नहीं जा सकता है, आप क्या कहेंगे? तो कंप्रहेंशन पैसेज कर रहे हैं, कंप्रहेंशन का मतलब ही होता है टू अंडरस्टैंड, है ना, कंप्रहेंशन का मतलब ही होता है टू अंडरस्टैंड। और आप इनकम्प्रहेंसिबल हैं अगर किसी चीज को लेके तो आप समझ नहीं पा रहे हैं, क्या नहीं कर पा रहे हैं, आप समझ नहीं पा रहे हैं। बाकी इलेजिबल राइटिंग होता है, इलेजिबल क्या होता है, इलेजिबल राइटिंग होता है मतलब अपठनीय, अपठनीय जिसको पढ़ा ना जा सके। इनफॉलिबल जो गलती नहीं करता है, इनफॉलिबल फॉल नहीं करता है, गलती नहीं करता है, गलती ना करे, इनफॉलिबल कहलाता है। इनएक्सप्लिकेबल जिसको एक्सप्लेन यानी वर्णन ना किया जा सके, वर्णन ना कर सको, उस सिचुएशन को क्या कहते हैं, इनएक्सप्लिकेबल कहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ वर्ड थे और ये सभी वर्ड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, अलग-अलग ये खुद भी आ जाते हैं। क्या था, इलेजिबल हैंडराइटिंग को क्या कहते हैं, अपठनीय, इनफॉलिबल जो गलती नहीं करता, इनएक्सप्लिकेबल जो वर्णन ना किया जा सके, और इनकम्प्रहेंसिबल जिसको समझा ना जा सके। तो ये यहाँ पर हमारा ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आपने इस पैसेज को देखा, VOCABS देखे, मीनिंग्स देखे, पैसेज के, अ, पैसेज के अर्थ को समझा, आंसर्स कैसे निकालते हैं उसको समझा, बहुत सारा आपको आइडिया मिला होगा अपने पैसेज को, जो वास्तविक आपका पैसेज आएगा उसको समझने में और उसको सही से सॉल्व करने में। English आपके 5 मार्क्स की है, लेकिन किसी से कमतर आप इसको मत आंकिए, क्योंकि मार्क्स सभी के ज़रूरी है, ठीक है। तो अंग्रेजी कम से कम अभी लास्ट जो टाइम चल रहा है अभी कम से कम इसको कर लीजिए तो भी आपको नंबर दिला जाएगी। ज़रूरी नहीं है आपको हिस्ट्री की तरह बहुत सारे राजवंश बहुत सारी पढ़नी पड़े तभी आपके 5 नंबर आए। अंग्रेजी में सबसे आसान है 5 के 5 नंबर लाना, ठीक है। चलिए, वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद। अगर आपको चैनल पसंद आया हो, इस पर पढ़ रहे कंटेंट पसंद आ रहे हो, तो इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर तो कर ही दीजिए। ये आपकी मोरल ड्यूटी बनती है, इससे कुछ हमें भी मोटिवेशन मिलता है। आप ये अच्छी तरह जानते हैं, सभी लोग आपसे ही बात कहते हैं, तो हमें कहने में कोई वो नहीं है कि आप कर दिया कीजिए, ठीक है। Thank you.